नेक्स्ट अपना आएगा टेम्परेचर का, जो इसकी एक्सट्रीम है, जैसे कि बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर है या बहुत ज़्यादा लो टेम्परेचर है। लो में हम जनरली दो पॉइंट को डिस्कस करते हैं, एक आएगा अपना स्नो, स्नोफॉल और उससे जुड़े हुए एस्पेक्ट हैं, दूसरा आएगा अपना फ्रॉस्ट, पाला पड़ जाना। तो सबसे पहले हम लोग हाई टेम्परेचर को देख लेते हैं और हाई टेम्परेचर को आप ग्लोबल वार्मिंग से भी लेके लिंक करके चलेंगे। जैसे अगर हाई टेम्परेचर हो जाता है तो उसका वेजिटेशन पे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। जैसे हम लोगों ने जो मीडियम रेंज का टेम्परेचर है उसमें ये देखा था कि कैसे टेम्परेचर से रेस्पिरेशन, फोटोसिंथेसिस और एंजाइमेटिक एक्टिविटीज़ इफेक्ट करती हैं। अगर टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ता है तो उसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा, रेस्पिरेशन की जो रेट है वो तेज़ी से बढ़ेगी, फोटोसिंथेसिस की रेट है वो डिक्रीज होगी, यानी कि ग्लोबल वार्मिंग का एक सीधा सीधा इम्पैक्ट पड़ेगा कि जो भी अपनी वेजिटेशन है उसका जो नेट एनर्जी जो गेन है फोटोसिंथेसिस है वो डिक्रीज होगा। यानी कि किसी भी एरिया की वेजिटेशन जिसका जो नेट प्रॉफिट है, सपोज वो पहले कोई इकोसिस्टम था वो वहाँ पर 50 कैलोरी या 50 ग्लूकोज के मॉलिक्यूल्स को पर डे नेट प्रॉफिट बना रहा था, वो अब घट के उसका 35 हो गया या 40 हो गया। इसका रिजल्ट होगा कि धीरे धीरे वो लोअर जो लेवल है, ट्रॉफिक लेवल है एनर्जी के, उनको एनर्जी कम ट्रांसफ़र कर पाएगी। इसका एक रिजल्ट आएगा कि धीरे धीरे जो वहाँ की बायोडाइवर्सिटी है वो कम होने लगेगी। और अगर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम हो जाता है तो उसका एक रिजल्ट ये भी बोल सकते हैं कि वहाँ धीरे धीरे ये जो वेजिटेशन है, एक तो उसकी नई जनरेशन जो है उसको आप यहाँ लिंक कर सकते हैं कि जो कार्डिनल टेम्परेचर रिक्वायर था सीड को वो नहीं मिलेगा तो सीड जर्मिनेशन बंद हो जाएगा और जो वेजिटेशन है वो धीरे धीरे करके उस एरिया से वाश आउट हो जाएगी। इसे टेम्परेचर से जोड़ सकते हो। दूसरा, आप टेम्परेचर जो हाई टेम्परेचर है उसे आप अगर आप इकोसिस्टम से जोड़ना चाहते हो तो आप ऐसे समझ सकते हैं कि जैसे राजस्थान है जहाँ पर हाई टेम्परेचर है तो वहाँ का इकोसिस्टम है उसकी प्रोडक्टिविटी कम है compare to tropical rain forest, तो वहाँ से आप टेम्परेचर को लिंक कर सकते हो। दूसरा है, ज़्यादा टेम्परेचर होगा तो वेजिटेशन धीरे धीरे स्टार्व होने लगेगी, वेजिटेशन में भुखमरी मरने लगेगी, होने लगेगी और धीरे धीरे उस एरिया की वेजिटेशन आउट हो जाती है, वाश आउट हो जाती है। जैसे अगर आप लोगों ने कभी पढ़ा हो हिस्ट्री में कि जो राजस्थान का डेजर्ट है वो जो आज डेजर्ट है वो कभी ऐसा नहीं था। अकबर के टाइम पे, यानी कि ज़्यादा नहीं है, लगभग चार सौ साढ़े चार सौ साल पहले जो सैंड ड्यून्स हैं वो एरिया बहुत कम था, मेजोरिटी जो डेजर्ट है उसमें स्क्रब वेजिटेशन थी। और अगर आप बहुत ज़्यादा पहले चले जाएँ तो वहाँ पर एक टाइप से अच्छे खासे घने फॉरेस्ट थे, यानी कि टेम्परेचर राइज होने से उस एरिया के धीरे धीरे वेजिटेशन आउट हो गई। तो टेम्परेचर, हाई टेम्परेचर या ग्लोबल वार्मिंग कैसे वेजिटेशन को शिफ्ट करेगी उस चीज़ को आप यहाँ कर सकते हो, वेजिटेशन के स्टार्वेशन से लिंक कर सकते हो, फिनोलॉजी से लिंक कर सकते हो कि कैसे वर्नलाइजेशन और फोटोपीरियोडिज्म जो है वो इम्पैक्ट करेंगे। एक टेम्परेचर का इम्पैक्ट आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि जैसे वेजिटेशन है, जब उसके पास नेट जो एनर्जी का जो गेन हो रहा है पर डे वो डिक्रीज हो जाएगा तो उसका रिजल्ट होगा कि उसकी जो फूड प्रोडक्शन कैपेसिटी है, उसकी खुद की जो हेल्थ है वो वीक होने लगेगी। तो वो जो इंसेक्ट पेस्ट से जो उसकी रेजिस्टेंस है वो भी डिक्रीज होती है। इसका मतलब इंसेक्ट पेस्ट के अटैक बढ़ेंगे और वो वेजिटेशन धीरे धीरे वहाँ से वॉश आउट हो जाएगी। हायर टेम्परेचर फॉरेस्ट फायर के जो इंसिडेंट्स हैं वो भी बढ़ा देते हैं। यहाँ एक एग्जांपल लेके चलते हैं हम लोग। जैसे आपने अभी रिसेंटली एक न्यूज़ पढ़ी होगी कि कैसे कनाडा, कनाडा तो वैसे भी कोल्ड एरिया है, लेकिन इनका एक टाउन था स्पेशली ये पड़ता है इनका कोई फ्रेंच या ब्रिटिश कोई एरिया है इनका, यहाँ पर लिखा तो नहीं है, शायद लिखा है मोस्ट ऑफ विलेज। एक इनका कोई विलेज है जो ब्रिटिश कैलिफोर्निया ऐसा कुछ शायद टर्म है इनका, एक एरिया है इनका जो शायद वेस्ट कनाडा में पड़ता है। वो विलेज में इतनी ज़्यादा फायर इंसिडेंस हुई कि वो पूरा पूरा विलेज ही शिफ्ट हो गया। और जैसे कि अभी रिसेंटली जो कोप की मीटिंग चल रही थी उसमें ये एज ए एग्ज़ाम्पल बहुत ज़्यादा यूज़ किया गया। ये न्यूज़ भी आज ही की है, सात नवंबर 2021। आप आज की न्यूज़ में भी इसकी पूरी स्टोरी पढ़ सकते हैं। तो इसे आप ऐसे समझ सकते हैं कि कैसे हाई टेम्परेचर फॉरेस्ट फायर को इंड्यूस करती है, उस एरिया के पूरे वेजिटेशन को साफ़ कर सकती है। और अगर यहाँ पर फॉरेस्ट फायर में कुछ वेजिटेशन अगर बच भी गई तो फायर ने इतना डैमेज कर दिया कि अब वहाँ पर आसानी से इंसेक्ट पेस्ट अटैक कर देते हैं और वो लगभग ख़त्म हो जाती है वहाँ से। कई बार तो जो इंडेमिक स्पीसीज है, यानी कि ऐसी स्पीसीज जो केवल उसी एरिया में पाई जाती हैं, उनके लिए इस टाइप के इंसिडेंट्स बहुत ज़्यादा डेंजर होते हैं। हायर टेम्परेचर, सनबर्न और सन स्काल्ड, पत्तियाँ जला देना, पेड़ जो यंग जनरेशन है उसे जला देना, ये भी इंसिडेंट्स करते हैं। तो इसे आप ऐसे समझ सकते हैं कि अगर कोई ग्लोबल वार्मिंग से कोई वेजिटेशन अगर कार्डिनल टेम्परेचर मिल भी गया और वो जर्मिनेट भी हो गया जैसे तैसे, तो जैसे ही यंग जनरेशन ग्रोथ करेगी ये सन स्काल्ड सन बर्न का शिकार हो जाएगी। और अगर बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हो जाए तो ये प्रोटोप्लाज्म फ्रीज हो जाता है उस प्लांट का। अब यहाँ एक इशू और आता है कि आखिर हाई टेम्परेचर में भी तो अपने बहुत सारे प्लांट होते हैं जो अपने आप को बचा के रखते हैं, जैसे ओपनसिया है, कैक्टस है, राजस्थान के प्लांट्स हैं। और जैसे एक इशू आता है कि कैसे अपनी जो फॉरेस्ट की वेजिटेशन है जो धीरे धीरे ग्लोबल वार्मिंग के इशू को फेस कर रही है, कैसे हम इसे क्लाइमेटिकली ज़्यादा रिजिलियंट, ज़्यादा एक टाइप से साइलेंट बनाया जाए। तो वहाँ हम कुछ कैरेक्टर हैं जो अपने डेजर्टिक प्लांट्स के हैं, उनके कैरेक्टर्स को आपको पढ़ना है और वो कैरेक्टर्स को हम उनके जो जीनोटाइप है उसे यहाँ ऐड किया जाए। जैसे कुछ प्रोटीन्स होती हैं, हीट स्टॉक प्रोटीन, वो हेल्प करती हैं हायर टेम्परेचर वाले एरिया में ग्रो करने वाली स्पीसीज को कि हाई टेम्परेचर में भी उनका जो प्रोटोप्लाज्म है वो फ्रीज नहीं होता है, एंजाइम जो है वो ब्रेक नहीं होते हैं। इस टाइप की जो प्रोटीन को सिंथेसिस करने वाले जो जीनोटाइप हैं उन्हें हम अपने ट्रीज में ऐड कर दें। <clears throat> तो आपने, आपके पास जो स्टडी मटेरियल है उसमें यहाँ कुछ एक पैराग्राफ लिखा गया है, उसे आप ध्यान से पढ़ें। नेक्स्ट अपना आएगा जो एक्सेसिव जो लो टेम्परेचर है उससे संबंधित इशू। अब लो टेम्परेचर में अपने दो इशू हैं, एक आता है अपना फ्रॉस्ट का। फ्रॉस्ट का मतलब एयर का जो है वो बहुत ज़्यादा चिलिंग हो गई है कि वो फ्रीजिंग पॉइंट से भी नीचे चली गई है। एयर जो है कई बार बहुत ज़्यादा टेम्परेचर नीचे डाउन हो जाता है और अक्सर इशू तब आता है जब एयर में जो डस्ट पार्टिकल है वो एब्सेंट हो, क्योंकि जैसे जैसे टेम्परेचर डाउन होता जाता है एयर में जो भी मॉइस्चर है वो डस्ट पार्टिकल के चारों तरफ यानी कि हाइग्रोस्कोपिक मॉलिक्यूल्स के चारों तरफ डिपॉजिट होकर वो स्नोफॉल के रूप में नीचे गिर जाती है। लेकिन कई बार जब डस्ट पार्टिकल साफ हों या एयर ज़्यादा क्लीन हो, वो एब्सेंट होते हैं, तो उस केस में जो मॉइस्चर है वो अचानक से वेजिटेशन को और वेजिटेशन के अंदर की जो मॉइस्चर है उन दोनों को ही फ्रीज कर देती है। ये कंडीशन है फ्रॉस्ट। इसके Introduction पार्ट में आप लिखोगे chilling of air below freezing point. अब हम लोग देखेंगे फ्रॉस्ट के तीन टाइप। तीन टाइप है इसके, ग्राउंड फ्रॉस्ट या रेडिएशन फ्रॉस्ट जैसी को बोलते हैं होवर फ्रॉस्ट, दूसरा है पूल फ्रॉस्ट या कन्वेक्शन, और तीसरा होता है एडवेक्शन या विंड फ्रॉस्ट। इन तीनों को ही हम लोग एक एक करके डिस्कस करेंगे। वैसे उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने जियोग्राफी में पढ़ रखा होगा, क्योंकि सेम चीज़ है, सिमिलर चीज़ है, और यूपीएससी प्रीलिम में भी इस टाइप के क्वेश्चन आ चुके हैं। तो पहला आएगा अपना रेडिएशन या ग्राउंड या होवर फ्रॉस्ट। ये जनरली अपने जो मिड लैटिट्यूड वाला जो रीजन है वहाँ की कंडीशन है, खासकर अपनी जो सर्दियों का टाइम है सर्दियों में डे टाइम जो है वो अपने दस घंटे का या आठ, नौ, दस घंटे का ही रहता है, यानी कि डे छोटा होता है। नाइट है उनकी चौदह पंद्रह घंटे की हो जाती है, यानी कि लॉन्ग टाइम है। जो अर्थ का सरफेस है उसे डे टाइम में रेडिएशन गेन करने के लिए कम टाइम है और नाइट में सरफेस जो लॉन्ग वेव रेडिएशन जो छोड़ती है, इमिट करती है, उसके लिए बहुत ज़्यादा टाइम मिल रहा है। यानी कि लॉन्ग विंटर नाइट होनी चाहिए, पहली कंडीशन। दूसरा यहाँ है कंडीशन कि जो स्काई है वो क्लीन हो, बिल्कुल साफ़ हो। <clears throat> क्लीन स्काई होने की एक बेनिफिट ये है कि जो भी नाइट टाइम में जो लॉन्ग वेव रेडिएशन है वो सीधा इमिट करके स्पेस में चली जाती है। तो अगर यहाँ क्लाउड है तो वो क्या करेंगे, ये लॉन्ग वेव रेडिएशन को एब्जॉर्ब करके वापस स्कैटर कर देंगे। तो यहाँ ग्रीन हाउस इफेक्ट का इम्पैक्ट करेंगे, तो इस वजह से यहाँ रेडिएशन छोड़ नहीं पाएगा। तो यहाँ स्काई जो है वो बिल्कुल क्लीन चाहिए। और तीसरा जो विंड है वो बिल्कुल काम कंडीशन होना चाहिए। काम क्यों? अगर विंड तेज़ी से चल रही होगी तो विंड में होंगे डस्ट पार्टिकल, मॉइस्चर पार्टिकल, तो जो नीचे से रेडिएशन जा रहा है ये विंड जो है वो उसे एब्जॉर्ब कर लेगी और ये एब्जॉर्ब करके आगे शिफ्ट हो जाएगी और नेक्स्ट जो स्लॉट आएगा विंड का, जिसे हम लोग पार्सल बोलते हैं, तो जैसे ही नेक्स्ट पार्सल आएगा वो फिर से एब्जॉर्ब करेगा, यानी कि ये जो बस थी, जो सीटें खाली थी, वो यहाँ से रेडिएशन बढ़ता चला जाएगा। इससे क्या होगा कि रेडिएशन की एनर्जी को विंड ने एब्जॉर्ब किया और उसने अपना टेम्परेचर गेन कर लिया, तो एनर्जी उसी सिस्टम में रही, कहीं बाहर नहीं जा पाई। लेकिन अगर विंड काम है तो उसमें क्या होगा, जो पार्सल विंड का आया वो लगभग वहीं पर रुका हुआ है, बहुत धीरे धीरे मूव कर रहा है, तो रेडिएशन आराम से वो सीट एक बार फुलफिल हो गई, विंड और रेडिएशन एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगी, तो एक्सेस रेडिएशन आराम से स्काई में निकल जाएगा। तो यहाँ तीन कंडीशन है, लॉन्ग विंटर नाइट होनी चाहिए, काम विंड होनी चाहिए और स्काई क्लीन होना चाहिए। तो यहाँ पर होगा क्या कि सपोज आपने डे टाइम में टेन के जी एलर्जी एनर्जी है वो गेन की और नाइट में फोर्टीन के जी, मैं जस्ट के जी में समझाने के लिए क्वांटिफाई कर रहा हूँ, फोर्टीन के जी जो है एनर्जी लॉस की, तो आपका नेट जो लॉस है वो रहा आपका फोर के जी का। अब आप आज लॉस करो, कल करोगे, डेली जब यही चलता रहेगा पंद्रह बीस दिन, तो नेट इफेक्टिव जो है वो लॉस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और ज़्यादा लॉस का मतलब है वहाँ का धीरे धीरे करके टेम्परेचर डाउन होने लगेगा। अब क्योंकि यहाँ लॉस जो हो रहा है वो रेडिएशन के फॉर्म में हो रहा है, इसलिए इसे बोला जाता है रेडिएशन फ्रॉस्ट।
दूसरा टर्म है, क्योंकि यहाँ जो फ्रीजिंग है वो मेनली ग्राउंड पे हो रही है, इसलिए इसे बोला जाता है ग्राउंड फ्रॉस्ट। और यहाँ एक टर्म और होता है hoar frost, H O A R, hoar frost, क्योंकि ये जो लीव्स है उन पे सुबह सुबह आप जाओगे तो वो पूरा फ्रीज मिलेंगे, तो उसके लिए ये लोग एक टर्म और यूज़ करते हैं होअर फ्रॉस्ट। अब दूसरा फ्रॉस्ट देखते हैं, वो है अपना पूल फ्रॉस्ट या कन्वेक्शन। कन्वेक्शन का आपने कन्वेक्शन एडवेक्शन सुना होगा, तो कन्वेक्शन का मतलब जो बाहर से कन्वेंशन आ जाए, या हम लोगों ने जियोग्राफी में पढ़ा होगा कन्वेक्टिव रेनफॉल, जब इधर से एक क्लाउड आ जाए दूसरा इधर से जाए, वार्म और कोल्ड जाए, यहाँ पर कन्वेक्शन रेनफॉल हो जाती है। तो वैसे ही है, इधर से विंड आ रही है, कोल्ड है बिल्कुल, और ये कोल्ड विंड जब नीचे के एरिया में जाएगी तो वहाँ पर पूरा फ्रॉस्ट कर देगी। जैसे कि देहरादून वैली, अक्सर एक एग्जांपल आता है वैली रीजन का, देहरादून वैली का। तो वहाँ पर ये मानते हैं, जब बोला जाता है कि जो फ्रॉस्ट है, आज तो नहीं लेकिन आज से सौ साल पहले, क्योंकि आजकल पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा हो गया वहाँ, अदरवाइज जैसे ऊपर की जो वैली रीजन थी, अब क्योंकि वैली ऊपर है वहाँ पर बर्फ़ जमी हुई है, टेम्परेचर जो एयर है वो बहुत ज़्यादा हैवी है, नाइट के टाइम पे हैवी जो एयर है वो धीरे धीरे नीचे की तरफ मूव करेगी। आपने ज्योग्राफी में पढ़ा होगा कैटाबैटिक और एनाबैटिक विंड, तो नाइट में जो ऊपर की कैटाबैटिक विंड है वो नीचे को उतरेंगी और धीरे धीरे करके वैली में आ जाएँगी। और क्योंकि ये विंड जो है वो ऑलरेडी ऐसी हैं जिनका temperature minus fourteen degree minus twenty degree है, तो यहाँ पर आकर के एकदम फ्रॉस्ट कर देंगी। क्योंकि ये जो फ्रॉस्ट है वो एकदम विंड के आने से होता है, तो इसे बोलते हैं कन्वेक्शन विंड, या एक टाइप से ये स्विमिंग पूल की तरह बन गया, दोनों साइड से वैली है, तो इसलिए बोलते हैं इसे पूल फ्रॉस्ट। एग्जाम्पल में आएगा कि कहाँ बनता है, तो जो हिल एंड वैली वाले रीजन है, एग्जाम्पल में आप देहरादून वैली को लिख सकते हो। तो कई बार ऑब्जेक्टिव टाइप के एग्जाम में ये पूछी भी गई है। और ये जो कन्वेक्शन फ्रॉस्ट है ये रेडिएशन फ्रॉस्ट के कंपेयर में ज़्यादा खतरनाक है, क्योंकि यहाँ पर जो जो अपना विंड का पार्सल आता है वो एक डेढ़ घंटे में ही उस एरिया में पहुँचता है, तो प्लांट अपने आप को एकदम अचानक से टैकल नहीं कर पाते हैं, एडजस्ट नहीं कर पाते हैं। नीचे आराम से अच्छी वेजिटेशन ग्रोथ होती है, एकदम फ्रॉस्ट आ गया, ये पूरा पूरा जमा देते हैं उसको। तो वैली रीजन के फॉरेस्ट में बहुत ज़्यादा फ्रॉस्ट क्रैक की जो इशू है वो इसकी वजह से होती है। तीसरा फ्रॉस्ट है जिसे बोलते हैं एडवेक्टिव। एडवेक्टिव का मतलब जो बाहर से एडवांस होकर के जा रहा है।
एडवांस होकर के आ रहा है। जैसे अपने यहाँ सर्दी आती है तो इस रीजन से जो विंड है वो आती है और इस पूरे नॉर्थ इंडियन फ्लैट जो प्लान है इसमें सर्दियाँ कर देती है। यहाँ पर हिमालय, आपको एक फैक्ट और बताऊँ, जैसे अगर आप देहरादून में हैं तो देहरादून है ये अपना मिडल हिमालयन रेंज है, ये शिवालिक है, देहरादून वैली है, यहाँ पर सिटी है और जो अपनी एडवेक्टिव है वो आ रही है इधर। तो आप देखोगे कि ये जो नॉर्थ इंडियन प्लेन है यहाँ पर फ्रॉस्ट पड़ पड़ रहा होता है। यहाँ आपको मॉर्निंग में पाँच छः बजे से लेके आठ नौ बजे तक लगभग आसमान में दिखना बंद हो जाता है, ट्रेनें लेट पर लेट हो जाती है। लेकिन देहरादून वैली रीजन ऐसा है कि जहाँ पर लोग मस्त धूप के मज़े लेते हैं, आसमान बिल्कुल क्लीन होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि एक जैसे अपने दिमाग में आता है कि ये तो ठंडे एरिया से आ रहा है, ठंडे से आ रहा तो देहरादून में ज़्यादा सर्दी पड़नी चाहिए, इधर कम होनी चाहिए क्योंकि ये तो बिल्कुल हिमालय में ही है। लेकिन अपने यहाँ जो विंड है, जो सर्दियाँ हैं, वो एक्टिव की वजह से, एडवेक्टिव की वजह से, क्योंकि सर्दियाँ इधर से इंटर करती हैं और ये शिवालिक की वजह से पूरा सेटो जोन पड़ जाता है। इसलिए देहरादून का जो टेम्परेचर है वो इधर नॉर्थ इंडियन प्लेन के कंपेयर में थोड़ा ज़्यादा रहता है। तो ये रही अपनी एडवेक्टिव फ्रॉस्ट या विंड फ्रॉस्ट, ये अपनी यहाँ सर्दियों के लिए रिस्पॉन्सिबल है। अब आते हैं अपना फ्रॉस्ट की वजह से अपन को क्या हानियाँ होती हैं, खासकर फॉरेस्ट वेजिटेशन को। तो जब ये तेज़ी से आते हैं तो वहाँ पर फ्रॉस्ट क्रैक जो वेजिटेशन है, क्योंकि बाहर की लेयर एकदम कोल्ड टेम्परेचर के कांटेक्ट में आती है तो एकदम फ्रीज हो जाती है और वहाँ पर फ्रॉस्ट क्रैक जैसी समस्याएँ खड़ी हो जाती हैं। पेड़ बर्बाद हो जाता है क्योंकि एक बार क्रैक हुआ तो बहुत सारे इंसेक्ट पेस्ट इसके अंदर अब आसानी से अटैक कर देते, क्योंकि जो डिफेंस की लेयर है वो ब्रेक हो गई, तो फॉर्मेशन ऑफ कैंकर वगैरह हो जाता है फिर बाद में यही। दूसरा जो ज़मीन है उसका वाटर फ्रीज होता है तो वो अपलिफ्ट हो जाता है। जब वो अपलिफ्ट होता है तो वो प्लांट को भी अपलिफ्ट कर देता है, खासकर यंग प्लांट को, तो उनकी रूट जो है वो डैमेज हो जाती हैं और इसका रिजल्ट है कि सीडलिंग की लगभग डेथ हो जाती है। तीसरा इम्पैक्ट है कि खासकर जैसे वैली फ्रॉस्ट है, वहाँ पर फ्रॉस्ट पड़ने से लीफ पार्ट है उसका भी पानी जो है वो फ्रीज हो गया, नीचे का वाटर जो है वो भी फ्रीज हो चुका है। सुबह सुबह धूप निकलती है और लगभग नौ दस बजे के आसपास एयर का टेम्परेचर बढ़ जाता है। उसका रिजल्ट है कि पत्तियों का जो फ्रॉस्ट है वो पिघल जाएगा। धूप है वो तेज़ी से बढ़ रही है और वो प्लांट का टेम्परेचर बढ़ा रही है। प्लांट अपने टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए ट्रांसपिरेशन करना स्टार्ट कर दिया है, लेकिन इसे जो पानी चाहिए, यहाँ का पानी वो इवेपोरेट कर चुका है, लेकिन इसे जो वाटर चाहिए नीचे से वो नीचे से नहीं मिल पा रहा है, क्योंकि रूट अभी भी फ्रॉस्ट में फ्रीज है, सॉइल का वाटर अभी भी फ्रीज है।
इसका रिजल्ट आता है कि अगर फ्रॉस्ट ज़्यादा सीवियर है तो यहाँ प्लांट अपना वाटर लॉस करके विल्टिंग शो कर देगा, मुरझा जाएगा। और अगर टेम्परेचर ज़्यादा रैपिड बढ़ गया तो प्लांट की डेथ हो जाएगी, परमानेंट विल्टिंग हो जाती है। तो यंग सीडलिंग की अक्सर डेथ हो जाती है। अब इनको बचाने के लिए क्या किया जाए, क्योंकि ये जो भी इंजरीज हैं ये मेनली होती हैं यंग प्लांट्स को, और अक्सर ये जो यंग प्लांट्स हैं अपनी फॉरेस्ट नर्सरी में भी होते हैं। तो आखिर ये फ्रॉस्ट से बचाने के लिए क्या किया जाए, ये कॉन्सेप्ट जो है बचाने वाला, इसे हम लोग जनरली जो फॉरेस्ट नर्सरी है उसमें पढ़ेंगे, यानी कि लगभग अगले दस आठ दस दिन में जो टॉपिक आएगा उसमें पढ़ेंगे, सिल्वीकल्चर में पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ से जुड़ा हुआ है तो इसलिए पढ़ लेते हैं। जैसे एक काम करते हैं, नर्सरी में जो नर्सरी बेड है उनके ऊपर थैचिंग कर दी जाती है, थोड़ा छाया कर दी जाती है, जिससे जो फ्रॉस्ट जो ऊपर से पड़ रही है उसका इम्पैक्ट कम हो पाए। दूसरा, हम लोग सुबह सुबह जो फ्रॉस्ट है, जो पत्तियों में विल्टिंग का इशू आ रहा था, तो सुबह सुबह दस बजे के आसपास यहाँ पर हम लोग स्प्रे कर देते हैं। स्प्रे का क्या रिजल्ट होता है, खासकर नर्सरी में करना पॉसिबल है, या फिर छोटे बड़े बड़े एरिया में प्लांटेशन है और वाटर की अवेलेबिलिटी है तो हम लोग वहाँ कर देते हैं। इसका फ़ायदा क्या है, जो सुबह सुबह आपने स्प्रे कर दिया इस टाइप से, स्प्रिंकलर इरिगेशन कर दिया, तो ये क्या करेंगे, वाटर जो है उसका टेम्परेचर है सपोज 20 डिग्री और लीफ का टेम्परेचर है माइनस चार, बीस डिग्री जब माइनस चार पर गिरेगा तो धीरे धीरे करके टेम्परेचर इसका लीव्स का बढ़ जाएगा। तो फ्रॉस्ट का जो डैमेज है, क्योंकि फ्रॉस्ट जल्दी पिघल जाएगी, तो लीफ को जो डैमेज कर सकते थे वो थोड़ा कम हो गया। ये वाटर ज़मीन पे गिरेगा सरफेस पे, तो सरफेस के वाटर का जो टेम्परेचर है सपोज माइनस ट्वेंटी है और ये प्लस ट्वेंटी है, तो कम से कम दोनों न्यूट्रल तो आ जाएंगे, जीरो पे आ जाएंगे। तो ज़मीन का सरफेस का टेम्परेचर बढ़ाने में, प्लांट की बॉडी का टेम्परेचर बढ़ाने में हेल्प करता है। दूसरा, जो प्लांट को इनिशियल फेज में बॉडी टेम्परेचर को मेजर मेंटेन करने के लिए जो ट्रांसपिरेशन करता है, क्योंकि बॉडी पूरी गीली है तो बहुत सारा पानी इवेपोरेट हो जाएगा, तो कुछ हद तक पानी की इनिशियल जो पूर्ति है वो ये सरफेस वाटर से हो जाती है। टेम्परेचर मेंटेन हो गया, बॉडी की पानी इवेपोरेट हो गया, तो वो ऊपर का ही पानी इवेपोरेट हुआ, तो कुछ हद तक पानी की कमी पूर्ति हो गई। तो जो विल्टिंग से प्लांट की डेथ है वो भी काफ़ी हद तक कम हो जाती है। तीसरा, खासकर जहाँ रेडिएशन फ्रॉस्ट का इशू है मिडिल एल्टीट्यूड रीजन में, वहाँ हम लोग नाइट के टाइम पे इस टाइप से आग जलाते हैं और वो आग यहाँ थोड़ी ज़्यादा ही जल रही है, उसे थोड़ा कम रखा जाता है, इस लेवल तक रखा जाता है कि वो धुआँ ज़्यादा छोड़े, यानी कि आसमान को हम क्लीन रखेंगे, साफ़ नहीं रखेंगे, उसे स्मोकी कर देंगे, जिससे जो रेडिएशन जा रहा है वो स्मोक के पार्टिकल उसे एब्जॉर्ब कर लेंगे, जिससे एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर जो गिरना था वो उतना नहीं गिरेगा। ग्रीन हाउस गैस वाले इम्पैक्ट को बढ़ाने की कोशिश करेंगे। और फोर्थ अपने पास ऑप्शन होता है मल्चिंग का। नर्सरी है तो वहाँ पर हम लोग इस टाइप से जो भी आपके पास स्ट्रॉ है, जो भी रेजिड्यू पड़ा हुआ है, उसे यूज़ करके हम लोग यहाँ कोशिश करते हैं कि कुछ लेवल तक यहाँ इस टाइप का स्ट्रॉ आ जाए तो वो सरफेस को कवर कर दे। ये मल्चिंग है, इसके कुछ एडवांटेज डिसएडवांटेज है जिन्हें हम आगे की स्लाइड में डिस्कस करेंगे। वैसे नर्सरी में भी कर सकते हैं, लेकिन यहीं पढ़ लेंगे अगर टॉपिक आ गया तो मल्चिंग कर देते हैं। कुछ ऐसी इकोनॉमी जिनके पास पैसा बहुत ज़्यादा है, जैसे ऑस्ट्रेलिया है, स्विट्ज़रलैंड वगैरह है, तो वो लोग फ्रॉस्ट से बचने के लिए बड़े बड़े टरबाइन लग दे, लगा देते हैं। इनको टर्म यूज़ किया जाता है फ्रॉस्ट टरबाइन। ये क्या करते हैं, टरबाइन जब रैपिडली चलेंगे इस रीजन में तो यहाँ पर ये विंड का मूवमेंट बढ़ा देंगे। विंड का मूवमेंट का मतलब है जो आपका रेडिएशन फ्रॉस्ट है उसे रोकने के क्या तीन ही तो इशू थे, काम जो तीन कंडीशन थी कि एटमॉस्फेयर क्लीन क्लीन होना चाहिए, काम विंड कंडीशन होना चाहिए। आप यहाँ पर विंड को काम ना करके तेज़ी से कर दोगे या फिर आपने स्मोकी नाइट कर दी, वहाँ काम ये हो जाता है। अब हम लोग मल्च को एक बार देख लेते हैं। मल्च वैसे दो टाइप के हैं, एक तो ये है ऑर्गेनिक या इस टाइप की प्लास्टिक यानी कि सिंथेटिक मल्च या इनऑर्गेनिक मल्च। इसमें करते क्या है, खासकर ऑर्गेनिक मल्च, अगर आपने सरफेस पे इस टाइप की मल्चिंग डाल दी, यानी कि जो प्लांट रेजिड्यू है इन्हें डाल दिया, तो इसका फ़ायदा क्या होता है, ये जो मटेरियल है वो समय के साथ डिसइंटीग्रेट होगा। इस टाइप से बहुत सारा ऑर्गेनिक मैटर मिनरल्स जो है आपकी जो वेजिटेशन है उसे मिलेगी, यानी कि फर्टिलिटी मिलेगी, आपकी सॉइल की फर्टिलिटी बढ़ाएगी। दूसरा, क्योंकि इसने सरफेस कवर कर रखी है तो अगर यहाँ पर कोई वीड के सीड भी हैं वो अगर ग्रो कर गए तो इनिशियल फेज में यहीं फंसे रह जाते हैं, सरफेस पे नहीं आ पाते हैं। और ये एक टाइम पीरियड है, उसी टाइम पीरियड में इन्हें सरफेस पे आना होता है, अगर नहीं आ पाए तो इन्हें जो एनर्जी है उसका शॉर्टेज हो जाता है और ये अंदर ही दबे दबे मर जाते हैं। तो ये वीड है उसका कंपटीशन करने में कंपटीशन कम होगा, वहाँ पर भी हेल्प कर देते हैं। क्योंकि अब फ्रॉस्ट के डायरेक्ट कांटेक्ट में सरफेस नहीं है तो अब यहाँ पर फ्रॉस्ट जैसी कंडीशन नहीं हो पाएगी। अगर यहाँ रेनफॉल हो रही है तो यहाँ सरफेस रन ऑफ जैसी चीज़ें नहीं हो पाती हैं, क्योंकि रन ऑफ का जो इम्पैक्ट है वो सरफेस पे ना हो करके इस पर गिरेगा और वो ब्रेक होकर के सरफेस में आराम से आएंगे, तो परकुलेशन का टाइम मिल जाता है। ये काफ़ी हद तक वाटर को यहाँ रोक लेती है, तो रन ऑफ यानी कि वाटर इरोजन जो है वो नहीं हो पाता है। और जो ओपन सरफेस है, जैसे कि यहाँ बहुत सारा एवापोरेशन है, मल्चिंग वो भी नहीं कर पाती क्योंकि रेडिएशन के डायरेक्ट कांटेक्ट में ये नहीं आने देती है। तो इसलिए यहाँ सॉइल का टेम्परेचर भी नहीं गिर पाता है और सॉइल में जो वाटर का लॉस होता है वो भी नहीं हो पाता है इवापोट्रांसपिरेशन के थ्रू, खासकर इवापोरेशन के थ्रू। और यहाँ इरोजन दिखाया जा रहा है आपको, प्रिवेंट सॉइल इरोजन, ये अपन को मल्चिंग के बेनिफिट है। नेक्स्ट है अपना जो टेम्परेचर का जो इशू चल रहा था फ्रॉस्ट का, तो फ्रॉस्ट का जो डैमेज है प्लांट को वो तो देख चुके हैं। अब बात आती है कि कुछ प्लांट हैं वो अपने आप को फ्रॉस्ट के प्रति रेजिस्टेंस भी शो करते हैं, जैसे कि कोल्ड एरिया के कॉनिफर्स हैं, उन पर फ्रॉस्ट का ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ता है। ऐसा क्यों? क्योंकि उन प्लांट्स ने अपने इंटरनली टिश्यू लेवल पे बहुत सारी मैकेनिज्म अडॉप्ट कर रखी हैं जिससे फ्रॉस्ट का इम्पैक्ट ना पड़े। अदरवाइज तो वहाँ पर वेजिटेशन कुछ होती नहीं, हिमालय आपको खाली मिलते। तो इनने क्या किया है, पहला काम है कि जो उनकी सेल है, देखो दो लेवल पे करते हैं, या तो ऊपर स्ट्रक्चरल लेवल पे कुछ अडेप्टेशन हो। स्ट्रक्चरल लेवल पे क्या होता है कि जो कोल्ड एरिया के प्लांट है, जैसे कि पॉपुलर है, पॉपुलर जब कोल्ड रीजन आता है या सेलेक्स है, जैसी फ्रॉस्ट का या स्नोफॉल का टाइम पीरियड आता है, ये लोग लीव्स गिरा देते हैं, बिल्कुल खाली प्लांट हो जाते हैं। एक तो ये अडेप्टेशन है, ये ऊपर की स्ट्रक्चरल लेवल पे हो सकता है। दूसरा, अगर आप इनके टिश्यू लेवल पे लेके जाएं, सेल लेवल पे, तो वहाँ करते हैं कि वाटर कंटेंट कितना है, जितना वाटर कंटेंट कम होगा, फ्रीज होगा, उतना कम ही वाटर फ्रीज हो पाएगा, यानी कि प्लांट की ज़्यादा रेजिस्टेंस है। अगर प्लांट में वाटर ज़्यादा है तो वो जब फ्रीज होगा तो वो बहुत ज़्यादा वॉल्यूम में एक्सपेंड होगा, तो इंटरनल जो टिश्यू को डैमेज है वो बहुत ज़्यादा होगा, और कम वाटर है तो डैमेज कम होगा, तो वाटर कंटेंट कम कर दो। सेल का ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन है, यानी कि शुगर का कंसंट्रेशन है वो बहुत ज़्यादा होगा। ज़्यादा होने से क्या है, जो वाटर है उसका फ्रीजिंग पॉइंट और डीप हो जाएगा। नॉर्मल वाटर का जो फ्रीजिंग है वो माइनस जीरो डिग्री सेल्सियस या जीरो डिग्री सेल्सियस पे होता है। अगर आप उसमें नमक मिला दोगे तो वो कुछ माइनस टेन डिग्री सेल्सियस के आसपास है। बहुत ज़्यादा शुगर हो जाएगा तो मान लो वो माइनस थर्टी डिग्री सेल्सियस पे है। फ्रॉस्ट पड़ रही है बाहर, लेकिन वो माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर ये फ्रॉस्ट का, तो ये इस टिश्यू को ये फ्रीज नहीं कर पाएगी। तो ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन का इशू है। दूसरा, ये सेल जो है ये वाटर के लिए कितनी परमीबल है। आपने देखा होगा कि जब वाटर फ्रीज होता है तो उसका साइज बढ़ता है। अगर ये सेल बहुत ज़्यादा परमीबल है तो जैसे जैसे इसका वाटर फ्रीज होता जाएगा, अगर परमीबल बहुत ज़्यादा है तो इसका वाटर धीरे धीरे बाहर आसानी से निकल जाएगा। तो यहाँ इंटरनली डैमेज होने के चांसेस कम है। अगर सेल ऐसी है कि जो वाटर को बिल्कुल परमीबल नहीं है, तो जैसे जैसे वाटर डैमेज होगा इसका साइज बढ़ेगा, वो सेल के अंदर प्रेशर जनरेट करेगा और सेल फट जाएगी।
सेल साइज का भी इशू है, अगर सेल स्मॉल साइज की है तो कम वाटर होगा, फ्री फ्रीजिंग का कम डैमेज पहुंचेगा। बड़ी साइज की है तो बहुत ज़्यादा वाटर होगा। तो ये वो फैक्टर हैं जो एक्सटर्नल फैक्टर हैं जो किसी प्लांट को फ्रॉस्ट के प्रति रेजिस्टेंस बनाते हैं। इंटरनल क्या, सॉरी ये इंटरनल फैक्टर है जो टिश्यू लेवल के हैं। एक्सटर्नल में क्या है, जैसे कि टेम्परेचर है, अगर किसी एरिया का टेम्परेचर रैपिडली डाउन हो, जैसे अपने यहाँ सर्दियाँ हैं मान लो, आपने एक सिंपल सा एग्जांपल पढ़ा होगा फ्रॉक का, कि फ्रॉक को अगर अचानक से आप किसी गर्म पानी में डाल दो तो वो बाहर निकल जाएगा, लेकिन अगर आप फ्रॉक को पानी में रख दो और पानी को धीरे धीरे टेम्परेचर बढ़ाओ तो वो उसी में मर जाएगा, लेकिन वो बाहर नहीं जाएगा, क्योंकि वो धीरे धीरे जो टेम्परेचर बढ़ रहा है उसके प्रति वो सिम्टम्स शो कर रहा है, लेकिन रैपिड के साथ एकदम एडजस्ट नहीं हो पाता है। सिमिलरली प्लांट के साथ है, अगर टेम्परेचर एकदम धीरे धीरे गिर रहा है तो प्लांट जो है उसकी आउटर जो बार्क है और इंटरनल टिश्यू है उन दोनों का टेम्परेचर धीरे धीरे गिरता है और वो सिकुड़ते हैं, तो फ्रॉस्ट क्रैक के चांसेस कम है। लेकिन अगर अचानक से बाहर से कोल्ड विंड आई और टेम्परेचर गिर गया तो इंटरनल टिश्यू सिकुड़ेगा नहीं, आउटर टिश्यू एकदम तेज़ी से श्रिंक होगा और वो क्रैक बन जाएंगे उसमें। तो टेम्परेचर रैपिड डाउन का भी इम्पैक्ट है। फ्रॉस्ट अगर फ्रॉस्ट वाले सीजन में होता है, सर्दियों के टाइम पे होता है, तो प्लांट एडजस्ट कर लेते हैं, जैसे लीफ शेडिंग करके। आप कई बार देखोगे प्लांट की जो छोटी छोटी बार्क हैं, ट्विग्स हैं, वो भी गिर जाती हैं, तो एक टाइप से वो अपने आप को अडप्ट कर लेता है। लेकिन अगर ग्रोइंग सीजन में फ्रॉस्ट पड़ जाए तो वो नहीं कर पाएगा। लाइट का भी इम्पैक्ट है। ऐसे एरिया में जहाँ लाइट जो है वो कम है तो नई ग्रोथ कम है, नई जो हरा वाला जो एरिया है, ग्रीनरी पार्ट है प्लांट का, वो कम है, तो प्लांट पर फ्रॉस्ट का ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि प्लांट का जो इम्पैक्ट पड़ता है वो ग्रीन वाले एरिया पे ज़्यादा पड़ता है। जिस एरिया में बार्क जो है बहुत डार्क मोटी हो चुकी है, स्ट्रॉन्ग हो चुकी है, वहाँ बार्क कुछ हद तक ब्लैंकेट की तरह काम कर देती है। मिनरल न्यूट्रिएंट, अगर कहीं प्लांट को आप नाइट्रोजन फर्टिलाइज़र दे के आ गए, नाइट्रोजन तेज़ी से नई ग्रोथ को प्रमोट करता है, यानी कि फ्रॉस्ट रेजिस्टेंस उसकी कम हो गई। वाटर ज़्यादा अवेलेबल है, प्लांट ने ज़्यादा एब्जॉर्ब किया होगा तो उसकी फ्रॉस्ट रेजिस्टेंस कम है। तो जैसे बीस का क्वेश्चन था, frost resistance of tree depend upon internal और एक्सटर्नल फैक्टर, तो आप आराम से इसे पढ़ सकते हैं। यहाँ पर एक टर्म आया था कि हार्डनिंग ऑफ क्या है और फिर what are the internal factor affecting forest, ये फ्रॉस्ट है, फ्रॉस्ट रेजिस्टेंस। तो यहाँ इंटरनल को आप यहाँ से समझ लोगे, सॉरी ये इंटरनल। हार्डनिंग ऑफ क्या है इसे हम लोग नर्सरी में बेहतर तरीके से पढ़ेंगे, इसलिए मैं इसे छोड़ रहा हूँ। वैसे समझाता हूँ, हार्डनिंग ऑफ का मतलब किसी प्लांट को किसी पर्टिकुलर कैरेक्टर के प्रति हार्डी बनाना है, जिससे जब हम उसे उस टाइप के नेचुरल कंडीशन में ग्रो करें तो उस कंडीशन को झेल ले, वो है हार्डनिंग ऑफ।
अब इसके बेस पे कई बार कुछ ट्री को क्लासीफाई किया जाता है कि कौन सी क्लास ट्री हैं जो फ्रॉस्ट हार्डी हैं, कुछ मॉडरेटली फ्रॉस्ट हार्डी हैं और कुछ कुछ ऐसे ट्री हैं जो फ्रॉस्ट को झेल नहीं पाते हैं, डेथ कर जाते हैं। अब इसमें इस टाइप के जब क्वेश्चन आ जाएँ स्टेट में तो थोड़ी दिक्कत देती है, आईएफएस में भी आ सकते हैं। तो इसका एक सिंपल तरीका है, आपको ये हर स्पीसीज को याद करना नहीं है। देखो कोल्ड एरिया के पेड़ देखो कौन से कॉनिफर्स के, ये सभी के सभी फ्रॉस्ट को झेल लेते हैं। तो फ्रॉस्ट हार्डी में कोई भी एक कॉनिफर्स को याद कर लो, जैसे कि पाइनस रॉक्सबर्गी, ये सब उसका है। आप उसमें जैसे देवदार वगैरह याद कर लो, एबिस पिंट्रो है उन्हें याद रख लो, ये सभी के सभी फ्रॉस्ट हार्डी है। दूसरा मॉडरेटली जो थोड़ी बहुत फ्रॉस्ट को झेल लेते हैं, ये है अपने नॉर्थ इंडियन प्लान के पेड़, जहाँ अक्सर फ्रॉस्ट पड़ती रहती है और ये उसे झेल लेते हैं। मॉडरेट है, एक्सट्रीम को नहीं झेल पाते लेकिन मॉडरेटली है। उसमें आप अपने नॉर्थ इंडियन प्लान में जैसे सबसे ज़्यादा होता है डलवर्जिया सित्सु, डलवर्जिया लेटिफोलिया, इनको एग्जाम्पल में याद कर लो। फ्रॉस्ट टेंडर जो फ्रॉस्ट को नहीं झेल पाते, ये वो प्लांट होंगे जहाँ कभी फ्रॉस्ट, इनका जो ग्रोविंग रीजन है वहाँ कभी फ्रॉस्ट पड़ती ही नहीं है। जैसे कि टीक साउथ इंडिया में ग्रो करता है, ख़त्म काम। आपको ज़्यादा चीज़ें याद रखने की ज़रूरत ही नहीं है, इतने में ही अपना काम हो जाता है। तो ऐसे क्वेश्चन भी आसानी से टैकल कर लेते हो। अब बात आती है कि फ्रॉस्ट के डिसएडवांटेज, उसका इम्पैक्ट, ये सारी चीज़ें तो बहुत पढ़ ली, आपके नोट्स में नहीं है। तो क्या फ्रॉस्ट के कुछ एडवांटेज भी होंगे, हो सकते हैं क्या? आप कोशिश करोगे लिखने की, बस मैं थोड़ा बहुत आइडिया दे देता हूँ। देखो नॉर्थ इंडिया में अगर कोई एक फॉरेस्ट एरिया है, वहाँ पे मान लो फिफ्टी टाइप की स्पीसीज पड़ती है, अगर उसमें ओकेजनली फ्रॉस्ट पड़ रही है तो उसका रिजल्ट क्या होगा, बहुत सारी स्पीसीज जो फ्रॉस्ट को नहीं झेल पा रही हैं वो वहाँ से कम हो जाएंगी। यानी कि जो पचास स्पीसीज थी वहाँ पर अब थर्टी स्पीसीज या ट्वेंटी स्पीसीज ही ग्रो कर पा रही हैं। इसका मतलब है कि वहाँ पर जो ट्री स्पीसीज के बीच का जो कंपटीशन है, जो स्ट्रगल है, वो कुछ हद तक कम हो जाएगा। तो फ्रॉस्ट जो है वो कहीं किसी भी एरिया के कंपटीशन को कम करने में एक पॉजिटिव रोल प्ले कर सकता है, कुछ स्पीसीज को वहाँ से हटा करके इस टाइप से स्पीसीज का कंपोजिशन या फॉरेस्ट के कंपोजिशन को मेंटेन कर देता है, कंपटीशन को कम कर देता है। ये आप एडवांटेज में लिख सकते हो। नेक्स्ट कोल्ड में अपना आता है स्नो, बर्फबारी। अब इससे भी रिलेटेड अपने क्वेश्चन आते हैं बर्फ से कि स्नो का क्या इफेक्ट है, या आपसे पूछ लिया कि लो टेम्परेचर क्या इंजरी है, लो टेम्परेचर इंजरी। अब लो टेम्परेचर में आपके दो चीज़ें आती हैं, स्नो और फ्रॉस्ट। तो जब आपसे लो टेम्परेचर इंजरी आ जाए तो आप उसमें दो एरिया बांट लोगे, एक में आप स्नो वाली इंजरीज लिख दोगे, दूसरे में आप फ्रॉस्ट की इंजरीज लिख दोगे, आपका क्वेश्चन हो जाता है। और अगर कोई डेडिकेट पूछ लिया आपको कि स्नो का क्या इफेक्ट है ऑन फॉरेस्ट वेजिटेशन, यहाँ पर स्नो के आपको पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों ही इफेक्ट को लिखना था।
यहाँ पर the effect of low temperature on plant, यानी कि वही है लो टेम्परेचर मतलब स्नो और फ्रॉस्ट के दोनों की आपकी जो इफेक्ट है वो लिखने थे। लेकिन यहाँ इफेक्ट ऑफ लो टेम्परेचर, यहाँ आपको ध्यान रखना है जब इसने पॉजिटिव नेगेटिव ना लिखी हो तो आपको स्नो के भी पॉजिटिव और नेगेटिव लिख दो और फ्रॉस्ट के भी पॉजिटिव और नेगेटिव लिखो। आपको उम्मीद है समझ में आ गया होगा कि लो टेम्परेचर की बात की जाए तो स्नो और फ्रॉस्ट दोनों है। जब तक उनको सीधा सीधा बात की जाए तो पॉजिटिव नेगेटिव दोनों लिखना है, जब तक आपसे पूछा ना जाए कि उसके नेगेटिव लिखना है आपको पॉजिटिव लिखना है। अब स्नो की बात करते हैं। स्नो के पहले बेनिफिशियल इफेक्ट देख लेते हैं कि जैसे स्नो क्या करती है, वही फ्रॉस्ट की तरह ये अपने एरिया में जहाँ स्नो पड़ती है वहाँ एक टाइप से वहाँ की वेजिटेशन के लिए एक वाटर सोर्स की तरह है, मॉइस्चर का सोर्स करती है, मेन सोर्स है। बहुत सारे स्पीसीज में ये फ्लावरिंग फ्रूटिंग को इंड्यूस करती है, जैसे दाल जो देवदार है उसके नेचुरल रीजनरेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, सीड के जर्मिनेशन के लिए ये रिस्पॉन्सिबल है। ये सीड को एक टाइप से डॉर्मेंसी रिमूव करती है और ये इंड्यूस देती है कि भाई इस बार बहुत स्नो पड़ी है, बहुत मॉइस्चर है, जर्मिनेट हो जाओ। दूसरा एप्पल जो है उसमें फ्लावरिंग इंड्यूस करती है ये, तो यहाँ नेचुरल रीजनरेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, वाटर का सोर्स है। एक टाइप से ये इन सभी फैक्टर की वजह से उस वेजिटेशन की डिस्ट्रीब्यूशन को भी मेंटेन करती है। ऐसी स्पीसीज जो फ्रॉस्ट को नहीं झेल पाती है वो धीरे धीरे उस एरिया से ख़त्म हो जाएगी, केवल वही स्पीसीज बचेगी जो स्नो को झेल सकती है। तो स्नोफॉल वाले रेन, रेन जो स्नोफॉल वाला एरिया उसमें केवल यही स्पीसीज ग्रो कर पाएगी। तीसरा, एक टाइप से ये टेम्परेचर के फर्दर डाउनफॉल को भी रोकती है। एक बार किसी एरिया में स्नो गिर गई तो स्नो क्या करेगी कि वहाँ एक ब्लैंकेट की तरह काम कर देती है। वहाँ की जो सॉइल का टेम्परेचर है, जो नीचे का रेडिएशन है, वो और फर्दर नहीं गिर पाता है। तो एक टाइप से ब्लैंकेट की तरह काम कर रही, तो यहाँ का टेम्परेचर और फर्दर डाउन नहीं हो पाएगा। और एक तरह से ये सीड बैंक की तरह काम करती है। सीड बैंक क्या है? सपोज साल के कोई एक पेड़ है, वेजिटेशन है, मैं यहाँ एक आगे की स्लाइड में शायद सीड बैंक को कर दिया है। यहाँ पर देवदार के जो फ्रूट हैं वो गिर गए, इसके बाद यहाँ बहुत सारी स्नोफॉल आ गई और ये देवदार के उसी स्नो के अंदर दबे रह गए। अब इसका पहला बेनिफिट ये है कि बहुत सारे जो इंसेक्ट पेस्ट हैं जो यहाँ इस फ्रूट को डैमेज कर सकते थे, क्योंकि ये बर्फ़ में दमा है, दबा हुआ है, तो ये इंसेक्ट पेस्ट का यहाँ डैमेज नहीं हो पाएगा। कई बार क्या होता है, आप देखोगे कि कोई एक स्पीसीज है जिसकी सपोज वो नॉर्मल थी ऊपर, देवदार की पेड़ ले लो ऊपर थे, ये किसी साल मान के चलो 2010 में बहुत ज़्यादा बर्फबारी हो गए थे, तो देवदार के जो सीड थे वो बहुत सारे नीचे बहुत डीपली बर्फ़ में दबे हुए थे और आज बर्फ़ का लेवल ये है। अब क्या होता है, मान लो कोई देवदार में कोई इंसेक्ट अटैक कर देता है और इस साल देवदार के सभी के सभी वेजिटेशन को ख़त्म कर देता है।
अगले पाँच छः साल में आप देखोगे कि उस एरिया में देवदार बिल्कुल ख़त्म है, देवदार वहाँ था ही नहीं, गायब हो गया। लेकिन किसी साल मान लो टेम्परेचर ज़्यादा रहता है और बर्फ़ पिघल जाती है तो देवदार के जो सीड थे, जो नीचे दबे थे, वो अचानक से ऊपर आ जाते हैं। ऊपर आ जाते हैं, वो जर्मिनेट करते हैं और देवदार वापस से यहाँ आ जाता है। तो एक टाइप से ये स्नो है वो सीड बैंक की तरह काम करता है। बैंक ऐसी जहाँ पर इंसेक्ट पेस्ट का अटैक नहीं पड़ेगा, ज़रूरत कभी पड़ गई बीस पच्चीस साल में तो वापस सीड आ जाते हैं। इस टाइप से किसी स्पीसीज का जो एग्जिस्टेंस है वो बचा रहता है, वो स्पीसीज गायब नहीं हो पाती है उस एरिया से। तो यहाँ हम लोगों ने इसे समझ लिया कि सीड बैंक की तरह कैसे काम करते हैं। अब बीच में एक क्वेश्चन आ गया था कि स्नो का जो है वो देवदार के रीजनरेशन में क्या हेल्प है, क्या रोल है। इस क्वेश्चन को भी थोड़ा सिस्टमेटिक वे में डिस्कस कर लेते हैं, जिससे आप इस टाइप के क्वेश्चन को एडवांटेज में भी लिख पाओगे और अगर उन्होंने देवदार की जगह कोई और स्पीसीज पूछ लिया तो आपको एक बेसिक आइडिया रहता है। जैसे पहला तो काम है कि ये स्नो है वो देवदार में और एप्पल में फ्लावरिंग को स्टिमुलेट करती है। जिस साल स्नोफॉल होगी उस साल ज़्यादा फ्लावरिंग होगी, यानी कि ज़्यादा सीड प्रोड्यूस होंगे। दूसरा, सीड की जो डॉर्मेंसी है उसे भी ब्रेक करती है, जैसे जिस साल ज़्यादा स्नोफॉल है उस साल ज़्यादा से ज़्यादा सीड जर्मिनेट होंगे। इंसेक्ट पेस्ट का जो अटैक है, रोडेंट का अटैक है, वो उस साल कम होगा क्योंकि ज़्यादा स्नोफॉल हुआ है। तो importance of snow flowering induction के लिए, protection of its seed from rodent क्योंकि उस, उसमें दबे रहेंगे, एज ए सीड बैंक काम करेंगे। सीड की डॉर्मेंसी रिमूव कर देंगे तो उस साल ज़्यादा से ज़्यादा ये जर्मिनेट होंगे। इनके जो इनिशियल मॉइस्चर चाहिए सीड जर्मिनेशन के लिए प्लांट को चाहिए, वो मॉइस्चर की तरह काम करते हैं। और कई बार क्या होता है कि स्नो की वजह से जो ट्री का जो क्राउन है वो काफ़ी हद तक डैमेज हो जाता है। अब मान लो एक पेड़ का क्राउन ये है, दूसरी का ये है, तीसरी का ये है, ये पेड़ है। अब यहाँ पर ग्राउंड पे अगर कोई नई वेजिटेशन ग्रो भी कर गई तो उसे लाइट ही नहीं मिल रही। अगर यहाँ बहुत हैवी लेवल का डैमेज पहुँचा दिया तो ये लाइट की प्रेजेंट पेनिट्रेशन यहाँ ग्राउंड पे बढ़ा दी, तो यंग जनरेशन को लाइट मिल जाती है, जिससे यंग जनरेशन आसानी से ग्रोथ कर जाए। तो यहाँ आप समझ सकते हैं कि स्नोफॉल जो है वो कैसे यहाँ हेल्प कर जाती है। अब आएगी अपने लिए स्नो के हार्मफुल इफेक्ट। हार्मफुल में क्या है, जब स्नोफॉल ज़्यादा आ जाती है तो जो ट्री है उनको वज़न बढ़ जाता है, तो उससे मैकेनिकल डैमेज हो जाता है। कई बार स्नो स्लाइडिंग होती है, जिसे अपन लैंड स्लाइडिंग पढ़ते हैं, इस टाइप से स्नो की स्लाइडिंग होती है, उससे बहुत सारी जो वेजिटेशन है जहाँ पर भी होती है वो पूरे पूरे फॉरेस्ट को साफ़ कर देते हैं। कई बार जैसे एक फंजाई है फॉर्म्स, फंजाई को चाहिए मॉइस्चर। अब कोई प्लांट है, उसकी लीफ पे बहुत ज़्यादा मॉइस्चर नहीं है, लेकिन स्नोफॉल ने क्या कर दिया, यहाँ की लीफ पे मॉइस्चर कर दिया। जो निडल्स होती हैं कॉनिफर्स की, उन पे मॉइस्चर कर दिया। अदरवाइज निडल्स को आप देखोगे तो ड्राई जैसी दिखती है, सूखी दिखती है, क्योंकि कॉनिफर्स मेजोरिटी जो कॉनिफर्स है उनमें रेजिन बहुत ज़्यादा होता है। तो रेजिन एक टाइप से हाइड्रोफोबिक है, पानी कम रहता है। यहाँ स्नो है वो मॉइस्चर को क्रिएट कर देता है, मॉइस्चर को प्रमोट कर देता है। उसका रिजल्ट होता है या फॉर्म्स जैसी फंजाई आसानी से ग्रो कर जाती है और वो देवदार वगैरह में डिजीज कर देती है। तो ये एक हार्मफुल इम्पैक्ट हो गया। नेक्स्ट कैरेक्टर आएगा अपना विंड। अपन ने टेम्परेचर पढ़ लिया, रेडिएशन पढ़ लिया, तो तीसरा फैक्टर है अपना विंड। विंड क्या करेगी, कोई भी वेजिटेशन है उसकी डिस्ट्रीब्यूशन, क्योंकि सीड और फ्लावर को लेके जाती है, पॉलिनेशन करती है, सीड के डिस्ट्रीब्यूशन करती है। तो विंड, वैसे तो विंड का डेफिनेशन आप पढ़ते हो कि एयर पार्सल का एक डायरेक्शन से दूसरी डायरेक्शन में हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ मूव करना, वो हो गई विंड। इंट्रो में लिख सकते हो। अपने लिए क्या इंपॉर्टेंस है इसका, एक तो ये प्लांट के डिस्ट्रीब्यूशन को हेल्प करेगी क्योंकि सीड और पोलन ग्रेन के डिस्ट्रीब्यूशन को रोल प्ले कर रही है। दूसरा है स्टेम फॉर्म। स्टेम फॉर्म को हम लोग मेट्सगर थ्योरी में बहुत डिटेल में पढ़ेंगे फॉरेस्ट मेंसुरेशन के अंदर, लेकिन मैं यहाँ बेसिक चीज़ समझा देता हूँ। स्टेम फॉर्म का मतलब कि एक ट्री ऐसा है जिसका स्टेम बिल्कुल स्ट्रेट है, यानी कि उसके नीचे की मोटाई और ऊपर की मोटाई में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। दूसरा ट्री ऐसा है जिसका नीचे बहुत ज़्यादा मोटा है, ऊपर बहुत पतला है, यानी कि इसमें जो टैपरिंग है वो बहुत ज़्यादा है। ये अक्सर टैपरिंग ऐसे प्लांट में मिलेगी जो जहाँ पर हवा का प्रेशर बहुत ज़्यादा है या जो अकेले ग्रो कर रहे हैं। अकेले ग्रो करने का मतलब विंड का इम्पैक्ट ज़्यादा पड़ रहा है। और ये ऐसे प्लांट हैं जो ग्रुप में ग्रो कर रहा है। अक्सर आप देख सकते हो कि जो एरिका नट है, एरिका नट, इसकी प्लांटेशन होती है साउथ इंडिया में, तो वो ग्रुप में इकट्ठे ग्रो किए जाते हैं, तो वहाँ बिल्कुल स्ट्रेट मिल जाते हैं। या यूकेलिप्टस की जब प्लांटेशन क्लोज की जाती है तो वहाँ बिल्कुल स्ट्रेट और सेम बहुत ही कम टैपरिंग वाले प्लांट मिल जाते हैं। तो यहाँ इसका जो टैपरिंग है इसी को फॉर्म बोला जाता है। तो स्टेम फॉर्म भी ये विंड इम्पैक्ट करती है। दूसरा प्लांट की ग्रोथ एंड डेवलपमेंट वो भी इम्पैक्ट करेगी। प्लांट की ग्रोथ डेवलपमेंट जब प्लांट की मैकेनिज्म को इम्पैक्ट करेगी तो बाय डिफ़ॉल्ट उसकी जो ग्रोथ डेवलपमेंट है उसे भी इम्पैक्ट करेगी। जैसे पहले नेगेटिव इम्पैक्ट देख लेते हैं। जहाँ विंड तेज़ होती है वहाँ के प्लांट पे स्ट्रेस बहुत ज़्यादा आता है। जैसे कि अपनी कोई पहाड़ी है उसके टॉप वाले रीजन, हिल टॉप पे जो प्लांट ग्रो करते हैं, क्योंकि यहाँ के प्लांट जो <clears throat> मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था कि विंड तेज़ है तो यहाँ के प्लांट्स है वो ज़्यादा से ज़्यादा ट्रांसपिरेशन करवाएगी। वैसे भी हिली रीजन पे मॉइस्चर की कमी रहती है तो प्लांट को विंड की वजह से यहाँ स्ट्रेस पड़ जाता है, तो रूट सिस्टम डीप ग्रो करता है और इसकी हाइट कम रह जाती है। तो एक तो शॉर्ट स्टेम, दूसरा होता है कि हिल में जिस रीजन से, क्योंकि पहाड़ियों के एक साइड से विंड बहुत तेज़ आ रही होती है तो अक्सर इस साइड की जो ब्रांचेज हैं वो हो जाती हैं ब्रेक। तो यहाँ पर एक साइड की ब्रांचें काफ़ी अच्छी ग्रो करती हैं, दूसरी साइड की ब्रांचें लगभग एब्सेंट होती हैं, इसलिए बोलते हैं फ्लैग ट्री। तो विंड का एक नेगेटिव इफेक्ट है शॉर्ट स्टेम होना। दूसरा है यहाँ फ्लैग ट्री का फॉर्मेशन हो जाता है अक्सर जो एजेस पे जो ग्रो करते हैं। तीसरा, कभी साइक्लोन में देखोगे तो जो विंड है वो पेड़ों के जो टिम्बर है उसे रैप्चरिंग कर देते हैं, विंड थ्रो हो जाते हैं। एक टर्म और आ जाता है wind firm. Wind firm, wind firm का मतलब वो प्लांट जो तेज़ विंड में भी टूटते नहीं हैं, बचे रहते हैं। तो विंड थ्रो भी एक नेगेटिव इम्पैक्ट है। और भी है जैसे कि विंड के थ्रू सॉइल इरोजन होता है, इवेपोट्रांसपिरेशन, इवेपोरेशन, इवेपोट्रांसपिरेशन का मतलब होता है यहाँ से ज़मीन से है इवेपोरेशन और पेड़ों से है ट्रांसपिरेशन, इनका ज्वाइंट फॉर्म है इवेपोट्रांसपिरेशन। तो तेज़ विंड इवेपोरेशन को भी, ये इवेपोरेशन भी बढ़ाएगी और ट्रांसपिरेशन, तो इवेपोट्रांसपिरेशन बहुत ज़्यादा हो जाता है। इसका रिजल्ट क्या आएगा कि यहाँ की ज़मीन में मॉइस्चर जल्दी से जल्दी ख़त्म होगी, यानी कि ड्राउट स्ट्रेस या मॉइस्चर स्ट्रेस यहाँ की वेजिटेशन को जल्दी आ जाएगा, तो वेजिटेशन पूरी साल अच्छी तरह से ग्रोथ कर नहीं पाएगी। नेट इफेक्ट प्रोडक्टिविटी पे आ जाएगा। साल्ट स्प्रे आप लोग जानते हैं कि कोस्टल एरिया में वाटर एवेपोरेट होता है, उसके साथ साल्ट पार्टिकल भी आ जाते हैं और ये जो कोस्टल वेजिटेशन है उस पर साल्ट के पार्टिकल डिपॉजिट हो जाते हैं, जिससे उनका ऑस्मो रेगुलेशन जो है वो गड़बड़ा जाता है और वेजिटेशन जल जाती है। जैसे आप अगर किसी प्लांट के ऊपर नमक का छिड़काव कर दो तो कुछ ही टाइम में ज़्यादा नमक की वजह से उसकी पत्तियाँ जल जाएंगी, तो वो साल्ट स्प्रे का इफेक्ट है। और फॉरेस्ट फायर तो आप लोग जानते ही हैं। अब देख लेते हैं विंड के पॉजिटिव बेनिफिट, जैसे कि एक है पॉलिनेशन। अगर कहीं पर भी कुछ हो रहा है तो पॉलन ग्रेन का ट्रांसपोर्टेशन है, एक प्लांट मेल है फीमेल है तो वो पॉलिनेशन का काम करता है। अगर विंड से हो रहा है तो इसे हम लोग बोलते हैं टर्म एनीमोफिली, पॉलिनेशन को, तो पॉलन ग्रेन में काम करता है। दूसरा ये पॉलिनेशन है, अक्सर आप कोस्टल ये सॉरी हिल हिमालय में देखोगे तो वहाँ पर आप देखोगे कि जो मेल प्लांट है, जैसे कि मेल कॉनिफर्स है, एक पेड़ ये है, दूसरा पेड़ ये है, इसमें जो मेल कॉन है वो लोअर पार्ट में डेवलप होते हैं और फीमेल कॉन अपर पार्ट में। तो जब हवा चलती है इसमें तो हवा ऐसे इन्हें लेके चलती है, यानी कि एक प्लांट के मेल कॉन से जो पोलन ग्रेन निकल रहे हैं वो फीमेल कॉन से टकरा जाएँगे। इस टाइप से यहाँ पॉलिनेशन का काम चल जाता है। कहाँ? हिमालय वाले रीजन में। अब ये पॉलन होता है, इसे बोलते हैं एनिमो का मतलब विंड, फिली का मतलब पॉलन। तो एनीमोफिली विंड से जो पॉलिनेशन होता है उसे बोला जाता है एनीमोफिली, और विंड से जो सीड का डिस्पर्सल होता है उसे बोलते हैं एनीमोचोरी। कई बार फिली चोरी में कन्फ्यूजन हो जाता है, तो मैं ऐसे बोल सकता हूँ कि देखो चोरी करेगा कोई किसी के फूड ग्रेन का, ग्रेन मतलब सीड का, दानों का, तो चोरी जो शब्द है वो सीड के लिए यूज़ किया जाता है। सीड डिस्पर्सल है वो चोरी है, एनीमोचोरी, और पोलन ग्रेन है एनीमोफिली। वेजिटेशन का डिस्ट्रीब्यूशन है, जैसे जैसे स्पीसीज डिस्ट्रीब्यूट होगी उसी डायरेक्शन में उस वेजिटेशन का डिस्ट्रीब्यूशन होगा। दूसरा आप लोग जानते हो rainfall pattern, south east north west, तो ये मानसून वाला जानते हो, तो विंड का इम्पैक्ट आप यहाँ सीधे सीधे समझ सकते हो। क्लाइमेटिक फैक्टर में अपना अगला और लास्ट फैक्टर है मॉइस्चर। मॉइस्चर के केस में हम लोग दो तीन चीज़ों को ध्यान से देखेंगे। पहला तो है कि मॉइस्चर मतलब प्रेसिपिटेशन, आप कैसी भी फॉर्म में हो सकती है, रेनफॉल, ड्रिजल, स्नो, हेल। अब मॉइस्चर के दो हैं, या तो मॉइस्चर बहुत ज़्यादा है या बहुत बहुत कम है। तो पहले हम लोग मॉइस्चर को देख लेते हैं। बहुत ज़्यादा है यानी कि रेनफॉल वगैरह है, प्रेसिपिटेशन के फॉर्म में है, तो यहाँ एक इशू आता है कि मॉइस्चर के सोर्स क्या है। तो हम लोग रेनफॉल वाले इशू को देखेंगे। सोर्स में तो आप हेल स्टॉर्म है, क्योंकि जो भी ओला गिरा है, हिल गिरा है, वो भी मेल्ट होगा और मॉइस्चर प्रोवाइड करवा देगा। स्नो, ड्रिजल, रेनफॉल, ये सारी मॉइस्चर के सोर्स हैं। लेकिन जो मेन सोर्स है, जो अपने यहाँ देश में मेनली मॉइस्चर प्रोवाइड करता है, वो है अपनी रेनफॉल। अब यहाँ वैसे रेनफॉल आपको पढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप लोग ऑलरेडी जियोग्राफी में पढ़ोगे, लेकिन क्योंकि इसका अपने जो जीएस का पेपर है उससे थोड़ा लिंकेज है, तो यहाँ मैं बेसिक चीज़ें बता देता हूँ कि अपने यहाँ जो रेनफॉल है इंडिया में, वो मेनली पाँच कैटेगरी में डिवाइड की जाती है, पूरी पाँच टाइप की होती है। जिसमें एक होता है अपना मानसून आने से पहले का रेनफॉल का सीज़न है, मॉइस्चर का है, इसे बोलते हैं अपन प्री मानसून वाला सीज़न, जो अप्रैल मई के टाइम पे है, जिसमें काल बैसाखी, मैंगो शॉवर वाली चीज़ें आती हैं। फिर अपना साउथ वेस्ट मानसून आ गया, ये चार महीना चलता है, एक जून से हम लोग इसका टारगेट करते हैं और लगभग सितंबर एंड तक चलता है।
जैसे ही साउथ वेस्ट मानसून ख़त्म होता है, विंड एकदम रिटर्न हो रही होती है, वो जो बीच का एक डेढ़ मंथ का पीरियड है उसमें वेस्ट बंगाल में साइक्लोनिक डिप्रेशन बनते हैं, क्योंकि विंड एकदम टर्न हो रही होती है उस टाइम पे यहाँ के साइक्लोनिक डिप्रेशन आएंगे। इस टाइम पे आप देखोगे कि उड़ीसा में कभी ये साइक्लोन आ रहा है, कभी वो साइक्लोन आ रहा है, कभी ये साइक्लोन घूम के गुजरात महाराष्ट्र में जाएगा, तो वो समस्याएं खड़ी होंगी। ये लगभग नवंबर तक चलेंगे। इसके बाद फिर अपना आता है नॉर्थ ईस्ट मानसून, ये लगभग जनवरी तक चलता है। और नॉर्थ ईस्ट मानसून जो है वो मेनली रेनफॉल है वो कराता है अपना तमिलनाडु वाले रीजन में। इस रीजन में जो मेनली रेनफॉल है वो अपने नॉर्थ ईस्ट मानसून से मिलती है और साउथ वेस्ट मानसून से मेनली केरला वगैरह रीजन, कर्नाटक अदर को मिलती है। और ये क्योंकि वेस्टर्न घाट के शैडो जोन में पड़ जाता है, इसलिए तमिलनाडु को मुश्किल से पाँच दस परसेंट ही मानसून जो रेनफॉल है वो मिलती है इस मानसून वाले से, साउथ वेस्ट मानसून से, otherwise majority north east monsoon से मिलती है। और बीच में आती हैं अपनी सर्दियों में नॉर्थ इंडियन प्लेन में वेस्टर्ली डिस्टर्बेंस। तो जिस पीरियड में ये दिसंबर जनवरी तक इधर नॉर्थ ईस्ट चल रहा होगा और इसी पीरियड में अपने यहाँ नॉर्थ इंडिया में वेस्टर्ली डिस्टर्बेंस चल जाएगा जो फरवरी मार्च तक रहता है, जो नॉर्थ ईस्ट मानसून के साथ का ही एक जुड़ा हुआ हिस्सा है। तो ऐसे पांच पार्ट में है, इन्हें हम लोग एक एक करके देखते हैं। पहला पार्ट आता है अपना प्री मानसून रेनफॉल, जो अपना अप्रैल मई के टाइम है। इसे हम लोग देश के अलग-अलग हिस्से में अलग-अलग नाम से जानते हैं। जैसे कि नॉर्थ इंडिया में इस टाइम पर भयंकर लू पड़ रही होती है, हाई टेम्परेचर है। इसकी वजह से जो लो प्रेशर सेंटर है, तो ये जो अपना मेडिटेरियन सॉरी जो अपना मेडागास्कर वाला रीजन है जहाँ मस्करीन हाई बेसिन है, वहाँ से मॉइस्चर खींचेगा, लेकिन वो टाइम लेगी। तब तक अपने वेस्ट बंगाल से सीधा अचानक से एकदम, क्योंकि बहुत ज़्यादा लो प्रेशर है तो अचानक से बाल तड़क भड़क के साथ बहुत डेंस वेजिट जो क्लाउड है वो आ जाते हैं। तो इसलिए क्योंकि ये टाइम होता है वैशाख का, अप्रैल का जो है वो वैशाख, चैत वैशाख, अप्रैल का एंड से लेकर के मई जून वाला जो पीरियड है ये वैशाख का पीरियड है। लगभग ये आज के टाइम पे अपना चलता है पंद्रह या बीस अप्रैल से पंद्रह या बीस मई के आसपास। हिंदी जो है वो चैत, ये शायद चैत है, चैत, और लगभग अप्रैल के मिड से लेके मई के मिड तक ये है वैशाख का पीरियड। पहला महीना है अपना चैत जो होली के बाद शुरू हो जाता है, और दूसरा है वैशाख का। तो उसे आप नॉर्थ इंडियन वाले या यहाँ बंगाल है या सिक्किम वाला है या आसाम की घाटी वाले, इसे बोलते हैं काल वैसाखी, क्योंकि जो घने बादल आते हैं वो एकदम बिजली गिराते हैं, तड़क भड़क ज़्यादा होती है, तो उसे एकदम ये लगता है कि जैसे काल आ गया। लेकिन उसी को जो टी वाले ग्रोवर हैं वो उसे बोलते हैं टी सॉवर, क्योंकि उन्हें उस टाइम पे मॉइस्चर की ज़रूरत होती है और ये मॉइस्चर प्रोवाइड करवा देते हैं, क्योंकि गर्मियाँ पहले ही पड़ रही होती हैं। या इसे ये बोलते हैं बारदोली चीरा, सेम कर्नाटक वाले रीजन में उस टाइम पर एयर बहुत ड्राई होती है, जिसकी वजह से जो मैंगो हैं वो टपकने वाले होते हैं। क्योंकि मैंगो को क्या होगा, जैसे ये ब्रांच है, इस ब्रांच से मैंगो यहाँ टंगा हुआ है, ये जो स्टेम है ये छोटा सा हिस्सा है जिससे मैंगो लटका हुआ है। ये ड्राई एयर होने की वजह से इसका मॉइस्चर लॉस हो जाती है, तो वेट की वजह से ये ब्रेक होने वाला होता है। लेकिन जैसे ये कालबैसाखी या मैंगो हमारी उस टाइम की जो प्री मानसून रेनफॉल है, ये एटमॉस्फेयर में ह्यूमिडिटी बढ़ा देते हैं, जिससे ये बचा रह जाता है, इसीलिए इसे बोलते हैं मैंगो शॉवर। केरल वाले इसे बोलते हैं ब्लॉसम शॉवर। तो देश के अलग अलग हिस्से में इसके अलग अलग नाम है। ये प्री मानसून रेनफॉल है, इसे आप थोड़ा बहुत समझ सकते हैं। दूसरा है अपना मानसून रेनफॉल, उसे हम लोग साउथ वेस्ट मानसून बोलते हैं मेनली। इसे एक जून को हम स्टैंडर्ड डेट है, केरला में आता है, जुलाई से सितंबर तक है, सितंबर में मानसून विड्रॉल है। देश का जो मेजोरिटी रेनफॉल एट्टी परसेंट वो इसी से मिलती है। लेकिन और मैक्सिमम कहाँ मिलेगी? वेस्टर्न घाट और मेघालय, क्योंकि ये जो अरेबियन करंट है यहाँ वेस्टर्न घाट से टकराती है और जो बंगाल करंट है वो यहाँ पर इकट्ठी होती है बहुत सारी, तो इस रीजन में ये मेनली करेगी। बहुत सारी मानसून के बारे में और चीज़ें देखने की ज़रूरत है नहीं। फिर साइक्लोनिक डिस्टर्ब डिप्रेशन बनेंगे कब? जब मानसून विड्रॉ हो रहा होगा। तो ये सितंबर से बनना शुरू कर देते हैं और लगभग सितंबर, अक्टूबर, नवंबर तक चलते रहते हैं। तो इस सीज़न में अक्सर जो उड़ीसा है वहाँ पर ये इनका लैंडफिल वाला एरिया पड़ता रहता है। तो उड़ीसा और, और ये अपना जो आंध्रा वाले रीजन है ये परेशान रहेंगे इस रीजन में। फिर आएगा अपना नॉर्थ ईस्ट मानसून। इस टाइम पे क्या हो रहा होगा, विंड जो है वो रिवर्स हो चुकी होंगी। यहाँ गलत पिक्चर डली हुई है, ये साउथ वेस्ट मानसून की है। नॉर्थ ईस्ट में जो विंड की डायरेक्शन है वो बिल्कुल रिवर्स हो चुकी होगी, इस टाइप की होगी। अब क्योंकि ये ड्राई विंड रहती है और ये जब बंगाल वे से पास होती है और पास की जब इधर जा रही होती तो उस टाइम पे ये यहाँ से मॉइस्चर इनने एब्जॉर्ब कर ली, तो यहाँ पर कुछ आंध्र प्रदेश का रीजन और मेनली तमिलनाडु और कुछ कर्नाटक का रीजन है, इस रीजन में ये खूब मॉइस्चर करती है। तो इसमें लगभग देश का टोटल जो है वो लगभग 10 से 15 परसेंट रेनफॉल इससे मिलती है और ये मेनली दिसंबर जनवरी का टाइम है और इसमें तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक के रीजन को मेनली मॉइस्चर मिलती है। इसी टाइम पे ये जो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ, ये यहाँ पर जो अपना अरेबियन सी है, इस टाइम पे जो अपना एक है वेस्टर्ली डिस्टर्बेंस, ये आप देखोगे मेडिटेरियन सी है, कुछ अरेबियन सी से भी यहाँ पर आ सकता है इधर रीजन से, ब्लैक सी है, कैस्पियन सी है। तो विंड का ये जो साइकिल बनती है जो इंटर करती है अपनी यहाँ वेस्टर्न डिस्टर्बेंस सर्दियों के टाइम पे, वो मॉइस्चर यहाँ से इंटर करती है। इसका रोल अपने लिए है कि इस टाइम पे यहाँ अपने यहाँ नॉर्थ इंडिया प्लान में खासकर फरवरी मार्च में ये अपने यहाँ गेहूँ नवंबर में लग जाएगा। तो इस टाइम पे इस पूरे बेल्ट में लगा होती है वीट की फसल।
और वीट को ज़रूरत होती है पानी की। तो ये मॉइस्चर जो है यहाँ पर फ्रॉस्ट के फॉर्म में कुछ बरसात कर देंगे, उससे यहाँ मॉइस्चर की सप्लाई कर देते हैं, जिससे वीट की फसल आसानी से हो जाती है।